चाँद छुपा बादल में शर्मा के मेरी जाना सीने से लग जा तू बल खा के मेरी जाना। गुमसुम सा है गुपचुप सा है मदहोश है खामोश है ये समा हाँ ये समा कुछ और है। हो, हो, हो चाँद।
Hey guys, welcome back to my channel. तो मैं एक और लुक के साथ आपके सामने आई हूँ। तो ये लुक है karwa chauth के लिए। एक और वीडियो मैंने अपलोड किया है, जिसने अभी तक नहीं देखा है वो जाके मेरे चैनल पे देख सकते हैं। और ये लुक मैंने सोचा वो थोड़ा हैवी लगा मुझे, तो मैंने सोचा जिसको लाइट मेकअप पसंद है ना उसके लिए एक और वीडियो बना देती हूँ। तो ये उनके लिए है। तो यहाँ यहाँ पे मैं अपना सी टी एम कंप्लीट कर ली हूँ। और हाँ, लुक चेंज करने के लिए यहाँ पे मैंने अपने बालों को कर्ल कर लिया है। आप देखो कितना प्यारा लग रहा है, मुझे तो कर्ल्स बहुत अच्छे लग रहे हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले अपने फेस को प्राइम कर लूँगी। तो प्राइमर के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मैबलिन का एक छोटू सा मुझे गिफ्ट में मिला था वो प्राइमर, तो उसको मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। अच्छे से अपने फेस पे अप्लाई कर लेना है। अप्लाई करने के बाद आपको थोड़ा टाइम वेट करना है। Then यहाँ पे अगर आपको हैवी बेस नहीं पसंद है तो आप ओनली कंसीलर भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ। फाउंडेशन का क्वान्टिटी मैंने बहुत ही कम कर दिया है। और फाउंडेशन के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मैबलिन फिटमी का फाउंडेशन, और इस जिसमें मेरा शेड है 128। तो यहाँ पे मैं एक स्पॉन्ज की हेल्प से उसको अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे। तो आप देखो यहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं है, मैंने बहुत ही लाइट मतलब मतलब यहाँ पे फाउंडेशन यूज़ किया है लेकिन उसका क्वांटिटी कम कर दिया है, जिससे हैवी ना लगे, बहुत ही नेचुरल दिखे। तो जिसने अभी तक मेरा वो वीडियो नहीं देखा है वो मेरे चैनल पे जाके वो वीडियो देख सकता है। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर ले। यहाँ तक आ ही गए हो तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देख के जाना। तो नेक्स्ट हम आते हैं कंसीलर की तरफ। तो कंसीलर के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मैबलिन का एज रिवाइंडर कंसीलर, और अपने under eye area, nose of the nose पे, क्यूपिड बो और चिन पे और थोड़ा सा फोरहेड पे अप्लाई कर लिया है। ये मैंने नया पैक मंगाया है, इसका मैं एक हॉल वीडियो बनाने वाली हूँ कि मैंने क्या क्या सामान ऑर्डर किया था, तो उस पर मैं एक हॉल वीडियो बनाने वाली हूँ। तो इस कंसीलर का शेड है आइवोरी, क्योंकि आ, क्या है ना कि जो मेरे पास था ना वो सारे मेरे स्किन टोन के थे, तो हाईलाइटेड उतना अच्छा से नहीं दिखता था, इसलिए मैंने इसमें अपना शेड आइवोरी मंगाया है और अच्छे से अपने अपने फेस को हाईलाइटेड दिखाने के लिए इसको मैंने यूज़ किया है। उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मैबलिन फिटमी का कम्पैक्ट, और अच्छी तरह से सारे को सेट कर देना है।
सेट करने के बाद मैं आती हूँ अपने फेस को कंटूर करने की तरफ। यहाँ पे मैं बहुत ही नेचुरल सा रखी हूँ मेकअप, इसलिए मैं कुछ भी क्रीम ब्लश, क्रीम कंटूर कुछ यूज़ नहीं कर रही हूँ। यहाँ पे मैं बहुत ही लाइट सा कंटूरिंग कर रही हूँ अपने फेस को। तो फेस कंटूर करने के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ सुगा का पैलेट, जिसमें आपको मिलेगा ब्लश, हाइलाइटर और कंटूरिंग। तो नेक्स्ट मैं सेम पैलेट से यहाँ पे ब्लश अप्लाई कर लूँगी। ब्लश भी मैंने बहुत ही नेचुरल रखा है, बहुत ज़्यादा नहीं लगाया है। देन उसके बाद मैं यहाँ पे हाइलाइटर यूज़ करूँगी। हाइलाइटर मतलब शुगर का हाइलाइटर मेरा फेवरेट है, बहुत ही अच्छा लुक देता है, बिल्कुल चंकी सा नहीं लगता है। और अपने हाई पॉइंट्स पे अप्लाई कर लेंगे, जैसे ब्रिज ऑफ द नोज़ पे, क्यूपिड बो, चिन पे और अपने चिक बोन पे अच्छे से अप्लाई कर लेंगे और थोड़ा सा फोरहेड पे लगा लेंगे। यहाँ पे आप देखो कितना प्रिटी लग रहा है ना, बहुत ही अच्छा ग्लो कर रहा था। उसके बाद मैं अपने आईब्रो को फिल कर लूँगी। आईब्रो फिलिंग के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का ब्राउ पाउडर और एक एंगल ब्रश की हेल्प से उसको अच्छे तरह से फिल कर लिया। यहाँ पे मैं अपने यहाँ पे जो मेरा नेचुरल शेप है ना, मैंने बिल्कुल बस सेम वही ड्रॉ किया है। देन उसके बाद इस पुली की हेल्प से उसको अच्छी तरह से कोम कर लिया है। आपको भी सेम करना है, अगर आपको ओवर ड्रॉ पसंद है तो आप वो भी कर सकते हो, लेकिन नेचुरल यहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा नहीं करी, यहाँ पे मैं नेचुरल रखी हूँ, इसलिए मैंने अपने जो मेरा आईब्रो है उसी को शेप दे दिया है, बस लाइट सा। देन उसके बाद जो कंसीलर मैंने यूज़ किया था हाईलाइट दिखाने के लिए, सेम कंसीलर को अपने आईलिड पे अप्लाई कर लिया है। उसके बाद उसको स्पंज से ब्लेंड कर दिया है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे आती हूँ आई मेकअप की तरफ। तो आई मेकअप के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ इसे फार का आई शैडो पैलेट। तो अगर आप बिगिनर्स हो तो ये पैलेट आपके लिए बहुत ही सही है, क्योंकि इसमें कलर ऑप्शंस बहुत सारे हैं और बहुत ही पिगमेंटेड भी है, आपको बिल्कुल रिग्रेट फील नहीं होगा और बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं, आपके बजट में आ भी जाएगा। इसमें से मैं सबसे पहले ये पर्पल कलर पिक करी हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं अपने क्रीज पे अप्लाई कर ली हूँ। जो बिगिनर्स है जिनको नहीं आता है वो क्या करेंगे, थ्री डॉट्स बना लेंगे। उसके बाद आपको क्रीज पे हल्का हल्का सा ब्लेंड करना है। तो जो मैंने ब्रश लिया था उससे मैंने बस अप्लाई कर दिया है क्रीज पे। देन उसके बाद एक फ्लफ़ी ब्रश लेके उसको अच्छी तरह से ब्लेंड कर देंगे। यहाँ पे मैंने आई मेकअप भी बहुत ही सिंपल रखा है, कुछ भी नहीं है, दो कलर यूज़ किया है बस। आपको अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेना है। उसके बाद आपको फिर से वही कलर उठाना है, पर्पल कलर, अपने तो अपने आउटर कॉर्नर पे उसको अच्छे से प्लेस करना है। देन हल्का सा ब्लेंड करना है ताकि मुझे बहुत ही अच्छा लुक मिले। देन उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ तो सेम पैलेट से मैं यहाँ पे गोल्डन सिमर शेड ले रही हूँ और एक फ्लैट ब्रश की हेल्प से अपने इनर कॉर्नर से हाफ लिड तक अप्लाई कर लिया है। देन उसके बाद सेम पर्पल कलर लेके सो अपने आउटर कॉर्नर पे प्लेस किया। देन उसको हल्का सा ब्लेंड किया है, बहुत ज़्यादा नहीं किया है। और ये लुक मतलब माय गॉड क्या लग रहा था, बहुत ही सुंदर, बिल्कुल तामझाम नहीं है, सिंपल सा है, दो कलर लेना है बस, आपको यूज़ कर लेना है।
बहुत ही सुंदर लग रहा था। तो यहाँ पे मैं ऑफ कैमरा दोनों मेक दोनों आई मेकअप कंप्लीट कर ली हूँ। आप देखो कितना प्यारा लग रहा था। उसके बाद मैं यहाँ पे आती हूँ आईलाइनर की तरफ। तो आईलाइनर भी मैंने कोई भी विंग आईलाइनर ड्रॉ नहीं किया है, बेसिक सा रखा है। बेसिक सा एक आपको आईलाइनर ड्रॉ कर लेना है। जो बिगिनर्स है, जिनको नहीं आता है, स्पेशली उनके लिए मैंने ये मेकअप।
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे या फिर ये मेकअप लुक थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना। बहुत ही हमें बहुत ही अच्छा लगता है कि अरे हमारी वीडियो को लोग पसंद कर रहे हैं, हम इससे भी और अच्छा काम कर सकते हैं।
बाद मैं यहाँ पे मस्कारा यूज़ करती हूँ। मस्कारा के लिए मैंने यहाँ पे लिया है मैबलिन का मस्कारा और अपने लेसेस को बहुत ही अच्छे से दो तीन बार कोट कर लिया है, क्योंकि मैंने यहाँ पे कोई फॉल्सेस नहीं अप्लाई करूँगी।
क्योंकि ये लुक को मैंने सिंपल रखा है, बहुत ज़्यादा ताम झाम नहीं करूँगी और लेसेस लगाऊंगी तो ज़्यादा हैवी दिखने लगेगा, इसकी वजह से मैं लेसेस नहीं लगा रही यहाँ पे। ये मस्कारा ही बहुत अच्छा है, अगर आप इसको दो तीन बार कोट कर लो ना तो आपको फॉल्सेस की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट आपको सेम पैलेट से पर्पल कलर लेना है, अपने
लोअर लैश लाइन पे भी अप्लाई कर लेना है। इससे क्या होता है ना, इससे आपकी आंखें बहुत ही प्रिटी लगती हैं। देन उसके बाद मैं यहाँ पे वाइट काजल अप्लाई कर ली हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हो कोई भी कलर। यहाँ पे मैं अपने वाटर लाइन में वाइट काजल अप्लाई कर लूँगी।
देन उसके बाद मस्कारा से अपने लोअर लेसेस को भी कोट कर लूँगी। तो आप जब भी मस्कारा अपने अपर लेसेस पे अप्लाई कर रहे हो ना, लोअर लेसेस को बिल्कुल भी मत भूलना, बहुत ही अच्छा लुक आता है वैसे।
देन यहाँ पे आती है बारी लिपस्टिक की। तो मेरे को थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो रहा था कि मैं कौन सा लिपस्टिक यूज़ करूँ, तो लास्ट में मैंने ये वाला पिक किया।
तो ये लिपस्टिक भी काफ़ी अच्छा लग रहा था इस मेकअप लुक के साथ। तो आई होप आपको ये लुक पसंद आया हो। तो ये रहा मेरा फाइनल लुक, कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताना, और अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना। और हाँ, आपको सच में अच्छा लगे तो ये लुक आप आ, karwa chauth पे रिक्रिएट कर सकते हो। बहुत ही सिंपल, बहुत ही ईजी वे में आपको बताया है कि कैसे और किस तरह से आपको करना है। तो इस लुक को कंप्लीट करते हैं एक छोटी सी बिंदी विद ज्वेलरी के। ओह हेलो, आप देखते ही रहोगे या फटाफट वीडियो को लाइक भी करोगे। अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.